ही गुलामी तो हम तब से झेल रहे हैं जब से आपने हमारी स्टेट को तोड़ा, यूटी बनाया, गुलामी तो हम तब से झेल रहे हैं। लाखों युवा सड़कों पे है, पीएचई, पीडीडी सारे डेली वेजेस सड़कों पे हैं। ये कौन से आज़ादी का हमारा जश्न हो रहा है? ये कौन से लोग हैं जो पागल हैं? ये जो लोग सड़कों पे उतर रहे हैं, किस लिए उतर रहे हैं? समझ लो कि ये लोग आपसे आज़ादी मांग रहे हैं क्योंकि आपसे कोई काम नहीं हो रहा। आपने गुलाम बनाया है, हम गुलाम नहीं थे। ये मैं उनको कह देना चाहता हूँ। दोबारा कभी ये ना कहें कि 2014 से पहले जम्मू कश्मीर गुलाम था। Jammu and kashmir Na Kabhi Gulam हुआ है ना गुलाम होगा। लेकिन आपने जो अपना एडमिनिस्ट्रेटिव तंत्र यहाँ पे रखा है, जिसका आपने हमें गुलाम बनाने की कोशिश कर रहे हो, जिसका, जिसके नीचे आप दबाने की कोशिश कर रहे हो, आने वाले दिनों में ऐसा ना हो कि हल्ला बोल हो जाए कि लोगों की जो अंदर दुख दर्द है ना, हिंदू मुस्लिम हमें याद नहीं रहा, अब नहीं याद रहा है। अब कोई दिन ऐसा होगा कि बड़ा आंदोलन होगा और आपके खिलाफ होगा, एक ही याद रहेगा कि इन्होंने हमें बर्बाद किया है, इनको यहाँ से निकालना है, और वो आंदोलन शुरू होगा। दोबारा फिर से मत कहिएगा कि जम्मू कश्मीर पहले गुलाम था। ना हम गुलाम थे ना आज हैं, ना डोगरा कभी गुलाम हुआ है ना आगे कभी होगा। और फिर से आपको लगता है डोगरों को बैक इन एक्शन आना पड़ेगा। और ये मैं सरकार को कहना चाहता हूँ, हमारे 1200 बच्चे हैं, उनके साथ पाँच पाँच दस दस उनके फैमिली मेंबर हैं, हज़ारों लोग उनके साथ जुड़े हैं, उनकी ओवर एज हो रही है, आप रिजल्ट क्यों नहीं निकाल रहे? अगर वो ओवर एज हो जाते जो ईमानदार बच्चे हैं, क्या सरकार आने वाले वक्त में उनको एज रिलैक्सेशन देगी? क्योंकि 2020 में प्रोसेस शुरू हुआ था और 2023 हो गया, अब 2024 आने वाला है, क्या एज रिलैक्सेशन दी जाएगी उन ईमानदार बच्चों को जो सरकार की करी हुई कारगुजारियों की वजह से खज्जल हो रहे हैं, जो एपटेक के खिलाफ लड़ रहे हैं, जो बेईमानों के खिलाफ लड़ रहे हैं? बेईमानों के खिलाफ काम लड़ना था इस ईमानदार सरकार का, बेईमानों के खिला-, खिलाफ इस सरकार ने लड़ना था, जो ईमानदार बच्चे हैं उनके हक के लिए सरकार को लड़ना था। हम ईमानदारों के लिए भी लड़ाई लड़ रहे हैं, हम एपटेक के खिलाफ जो बच्चे हैं उनके लिए भी लड़ रहे हैं, हम हर बच्चे जो बच्चे जो बेईमानी करके सामने आए थे, जिन्होंने, अ, धांधलियाँ की थी, हम उनके खिलाफ भी लड़ रहे हैं। हम सारे स्टूडेंट्स के साथ हैं। साहब, जब पूरा भारतवर्ष, हमारा भारतवर्ष, मेरा भारतवर्ष, आपका भारतवर्ष जब गुलाम था, जब भगत सिंह जी, राजगुरु, सुखदेव जी, चंद्रशेखर जी, महात्मा गांधी, नेहरू जी, जब ये लोग लड़ रहे थे, जब पूरा भारत गुलाम था, हम डोगरे तब जम्मू कश्मीर, जिसको जन्नत कहा जाता है जम्मू कश्मीर को पूरी दुनिया में, उस जन्नत पे हम डोगरे राज करते थे और ये एक डोगरा स्टेट थी। फॉर your kind information कि 2014-19 से पहले हम गुलाम थे, ये उनके लिए मैं कह रहा हूँ। और उसके बाद 2014 से लेके 2018 तक शायद आपकी भी हुकूमत रही, तो मतलब 3 साल आपने भी गुलामी में हमें धकेला, आपने अपनी हुकूमत को भी गुलामी में डाल दिया ना कि आपके राज में भी हम गुलाम थे। ये उनका फेलियर है, उनके 4 साल में हम गुलाम रहे होंगे, ये उनका फेलियर है। और उसके बाद आज तक हम गुलाम हैं, ये भी उनका ही फेलियर है। आज हमारा यंगस्टर सड़कों पे है, आपसे तो एक रिक्रूटमेंट हो नहीं पा रही, स्कैम पे स्कैम हो रहे हैं। इस ईमानदार
आप देख रहे हैं news sehar India और मैं हूं अरफाज़ अहमद डैंग। आज की खास मुलाकात में हमारे साथ मौजूद हैं Social Activist Satveer Singh Manhas जी। और अगर हम बात करें जम्मू कश्मीर पीएसआई की, जो स्कैम हुआ था जिसमें काफ़ी धांधली देखने को मिली और एक ही परिवार से चार चार पाँच पाँच लोगों की नियुक्तियां जो हैं वो देखने को मिली, उस पर जो है उसको क्वैश किया गया। उसके बाद में, अ, जो है अभी तक बच्चे जो हैं इंतज़ार कर रहे हैं कि रिज़ल्ट निकले और जो लोग उसमें इन्वॉल्व थे, जिन्होंने उसमें जो है धांधलियाँ की थी, उनके खिलाफ अभी तक कोई भी ऐसा मामला या कोई भी ऐसी कार्रवाई या किसी, अ, किसी व्यक्ति को कोई जेल या कोई सज़ा अभी तक कुछ इस तरह का देखने को नहीं मिला। बातचीत करेंगे सतवीर सिंह मन्हास जी से। सतवीर जी, क्या कुछ पूरा मामला है ये जो JKPSI का मामला था, जो स्कैम सामने आया था, उसके बाद में अभी भी इंतज़ार है बच्चों को कि कोई कार्रवाई जो है उस पर देखने को मिलेगी, रिजल्ट जो है वो सामने आएगा जो जेन्युइन बच्चे हैं।
देखिए, आपका बड़ा सही सवाल है, लेकिन आपने कहा किसी पे कार्रवाई नहीं हुई। कार्रवाई में मेरे ख्याल से एक, एक नाम मैं भी सुनता हूँ, आए दिन चर्चा में रहता है, किसी एक को बीएसएफ को कोई थे वहाँ पे डॉक्टर, डॉक्टर शायद वो अभी अरेस्ट हैं, जहाँ तक मेरे को सुनने में आया है। तो
लेकिन किसी एक शख्स तो इतना बड़ा, इतने बड़े स्कैम तो कर नहीं सकते।
नहीं, और आप जो कार्रवाई जिस जी जैसी कार्रवाई होनी चाहिए थी वैसी कार्रवाई नहीं हुई है, ये तो आपको पता है। और जो पहला एग्ज़ाम जो आपने बता दिया है कि परिवार से इतने इतने लोग लगे थे, तो हमने उस वक्त भी बड़ा हल्ला बोल किया था और आपको पता है उसके बाद ये एग्ज़ाम क्वैश होता है। लेकिन जो कार्रवाई होनी चाहिए थी, सख्त कार्रवाई जिसको कहते हैं, स्ट्रिक्ट कार्रवाई, जैसे ये कहते हैं हम ईमानदार हैं, हम निष्पक्ष हैं और जो हम हैं हमारे मुकाबले का ईमानदार कोई नहीं है, जैसे ये सरकार कहती है, वैसी कोई
और जम्मू कश्मीर के लोग, जम्मू कश्मीर की एडमिनिस्ट्रेशन जो लोकल जम्मू कश्मीर की है, वो सब चोर चक्के हैं, उनको करप्शन की आदत है।
हाँ नहीं, ये, ये ईमान देखिए ना, 2019 के बाद तो बहुत ईमानदार लोग आ गए, इतने ईमानदार लोग आए हैं 2014 के बाद, इतने निष्पक्ष लोग आए हैं कि इन्होंने जो भी रिजल्ट मतलब जो भी रिक्रूटमेंट करने की कोशिश की वही स्कैम हो जाता है।
लोग आए हैं,
इतने ईमानदार लोग आए हैं और जब उसके बाद हम हल्ला बोल करते हैं, क्वैश होता है जब एग्जाम, हमें लगता है कि इतने ईमानदार लोग हैं, हमने तो कभी ईमानदारों को देखा नहीं, हमने जम्मू कश्मीर में कभी देखा ही नहीं इंसाफ हुआ हो, तो हमें लगा इनसे इंसाफ मिलेगा। जब इंसाफ की बारी आती है, इंसाफ के नाम में कुछ चंद लोगों में एक हाथ पे कार्रवाई की जाती है और बाकी सभी धड़ल्ले से। अभी भी वो लोग फिर से एग्ज़ाम होता है, जब उन लोगों ने जिन स्टूडेंट्स पे आरोप लगे थे वो इस एग्ज़ाम में भी हिस्सा हैं, उन्होंने एग्ज़ाम दिए हैं। तो जब हमने कार्रवाई की बात की तो कार्रवाई कोई आपको ऐसे कहते हैं जैसे फिल्मों में कार्रवाई दिखाते हैं, जैसे आपने आमिर अनिल कपूर की एक पिक्चर होगी, नायक नायक मूवी थी शायद, उसमें देखा गया ना जो कार्रवाई, हमें लगा उस तरीके की कार्रवाई होगी कि आज बात हुई है, बंदे का नाम आया, छापा पड़ा है, बंदे अंदर बड़े बड़े मगरमच्छ अंदर कर देता है जब अनिल कपूर। हमने सोचा वैसी कार्रवाई होगी क्योंकि हमारे एलजी साहब भी बातें तो उनकी वैसी ही हैं, इतनी दमदार बातें हैं कि हम कर देंगे, लेकिन कोई खास कार्रवाई ना उन पर हुई। उसके बाद जो पहला वाला कैश क्वैश हुआ, उसके बाद फिर से एग्ज़ाम हुआ, पता था कि पहले भी इनकी ईमानदारी की वजह से क्वैश हो चुका है, तो लगा कि नेक्स्ट जो एग्ज़ाम होगा वो सही तरीके से कराएंगे, फेयर होगा।
फेयर होगा, हाँ।
लेकिन उसमें एक ब्लैक लिस्टेड कंपनी को हायर किया जाता है जो आप आउटर स्टेट्स में
एपेक्स।
ब्लैक लिस्टेड है, बिल्कुल।
ब्लैक लिस्टेड थी, उसको हायर किया जाता है। क्यों?
हम्म।
जब पता भी है कि बाहर की स्टेट में वो ब्लैक लिस्टेड है, अगर इसको लाएंगे, पहले इतना हल्ला बोल हुआ है, कोई ना कोई कारण बनेगा, इसके खिलाफ भी हल्ला बोल होगा, क्योंकि जम्मू कश्मीर के लोग भी इस दुनिया में रहते हैं, वो भी जो मोदी साहब ने फाइव जी डाटा दिया है वो भी चलाते हैं और उनको भी पता चलता है कि कौन ब्लैक लिस्टेड है, कौन सही है, कौन गलत है, फिर भी उसको लिया गया। लेने के बाद जब एग्जाम कराया गया तो देखिए उसके बाद फिर से हल्ला बोल शुरू हुआ, हल्ला बोल एप्टेक के खिलाफ शुरू हुआ। जब तक हल्ला बोल शुरू हुआ हमने उसको पूरा, अ, उस लड़ाई में लड़े, जितना हो सकता है लड़े। वो फिर मामला कोर्ट में जाता है। जब वो कोर्ट में चला जाता है मामला, उसके बाद हमने कोई बात नहीं की क्योंकि सब जुडिस था। लेकिन उसके बाद कोर्ट भी क्या करता है, कोर्ट ने फैसला दे दिया इनके हाथ में कि आप एक कमेटी गठित कीजिए और कमेटी को कहिए वो चीफ सेक्रेटरी को दस दिन में रिपोर्ट दे और दस दिन के अंदर ही जो हमारे चीफ सेक्रेटरी साहब वो एलजी साहब को दे और जो रिजल्ट है उसको आउट करें।
हम्म।
तो अब मेरी बात बताइए, पहले तो क्लियर हो गया, क्वैश हो गया। अब एपटेक का मामला था, हम लड़े, सब कुछ किया, कोर्ट में केस गया, कोर्ट से होकर वो केस फिर से आपके पास वापस आ गया। तो अब सब कुछ आपके हाथ में है, तो आप रिजल्ट क्यों नहीं निकाल रहे हो? जम्मू कश्मीर की बारह सौ पोस्टें हैं और जेई की पता नहीं कितनी कितनी पोस्टें हैं, वो अलग हैं, लेकिन बारह सौ JKPSI की जो खासतौर पे जो पोस्टें हैं, जो जेई की पोस्टें हैं, तो आप वो रिजल्ट क्यों नहीं निकाल रहे? मैंने रोका है। कोर्ट की एक रुकावट थी जब तक केस चल रहा था, लेकिन कोर्ट ने भी आपके पाले में गेंद डाल दी, आपके हाथ में आ गई। दस बीस दिन का छोड़िए, अब दो महीने होने को आए हैं, अभी तक रिजल्ट नहीं निकल रहा। लड़ाई पता किसकी? युवाओं की आपस में लड़ाई हो रही है कि आपने प्रोटेस्ट किया, आपने गलत किया, आपने अपने हक की बात की। ईमानदार को लगता है कि हम उसके खिलाफ हैं, ना हम ईमानदार के खिलाफ हैं, ना हम उसके खिलाफ है जो एप्टेक का विरोध कर रहा था, ना हम उनके खिलाफ है जो बेईमानों का विरोध कर रहा था। हम बेईमानों के जो खिलाफ थे हम उनके भी साथ हैं, हम ईमानदारों के भी साथ हैं। मैं ईमानदारों से भी कहना चाहता हूँ और मैं जो बेईमानों के खिलाफ हैं, जैसे जिन्होंने एप्टेक की लड़ाई लड़ी, जितने भी स्टूडेंट्स हैं, जितने भी यंगस्टर हैं, कि देखिए सरकार ने ये लड़ाई आपके लिए बना के रखी हुई है। सरकार मस्त है, सरकार को कोर्ट ने अगर बीस दिन का वक्त दिया था, दो महीने के हो गए, होने को आ गए, तो रिजल्ट क्यों नहीं आउट हो रहा? अब तो कोई नहीं रोक रहा, क्योंकि सरकार को खुद डर है कि जिस कंपनी ने जो एग्जाम लिया है और एलजी साहब ने बोला है पाँच मिनट का वो एक्सेस हुआ है, तो अब सरकार को खुद का डर है। अब बच्चों का डर नहीं है, मेरा डर नहीं है, प्रोटेस्ट करने वालों का डर नहीं है। अब उनको डर है कि अगर रिजल्ट निकालेंगे आने वाले वक्त में, हमने बच्चों को तो बड़े कोलैप्स करा दिया, आपस में बच्चों के तो बड़े टकराव हो गए, लेकिन जब इस रिजल्ट आउट करेंगे तो ऐसी पोल खुलेगी, जो ये बंदा कह रहा है, जो ईमानदार है वो भी बाहर आएंगे, जो एप्टा के खिलाफ है, जिनको आपस में लड़ाया वो सब एक होकर बाहर आएंगे और एक बहुत बड़ा आंदोलन जो है वो फिर से तैयार होगा इस सरकार के लिए। मैं इस सरकार को कहना चाहता हूँ, हमारे बारह सौ बच्चे हैं, उनके साथ पाँच पाँच दस दस उनके फैमिली मेंबर हैं, हज़ारों लोग उनके साथ जुड़े हैं, उनकी ओवर एज हो रही है, आप रिजल्ट क्यों नहीं निकाल रहे? अगर वो ओवर एज हो जाते जो ईमानदार बच्चे हैं, क्या सरकार आने वाले वक्त में उनको एज रिलैक्सेशन देगी? क्योंकि दो हज़ार बीस में प्रोसेस शुरू हुआ था और दो हज़ार तेईस हो गया, अब दो हज़ार आने वाला है, क्या एज रिलैक्सेशन दी जाएगी उन ईमानदार बच्चों को जो सरकार की करी हुई कारगुजारियों की वजह से खज्जल हो रहे हैं, जो एपटेक के खिलाफ लड़ रहे हैं, जो बेईमानों के खिलाफ लड़ रहे हैं? बेईमानों के खिलाफ काम लड़ना था इस ईमानदार सरकार का, बेईमानों के खिलाफ इस सरकार ने लड़ना था, जो ईमानदार बच्चे हैं उनके हक के लिए सरकार को लड़ना था। हम ईमानदारों के लिए भी लड़ाई लड़ रहे हैं, हम एपटेक के खिलाफ जो बच्चे हैं उनके लिए भी लड़ रहे हैं, हम हर बच्चे जो बच्चे जो बेईमानी करके सामने आए थे, जिन्होंने धांधलियाँ की थी, हम उनके खिलाफ भी लड़ रहे हैं। हम सारे स्टूडेंट्स के साथ हैं। ओवरऑल मैटर इतना है कि हम ईमानदारी के साथ हैं, हम सच के साथ हैं और हम लड़ रहे हैं। और आज भी हम कह रहे हैं कि निकालिए ना वो रिजल्ट जो हमने आपको कहा है, जो मैंने नहीं कहा, जो कोर्ट ने कहा है, वो रिजल्ट क्यों नहीं निकाले जा रहे? क्यों जम्मू कश्मीर के हज़ारों युवाओं को जिन्होंने अभी भर्तियां देखनी है, दौड़े निकालनी है, क्या क्या करना है, लेकिन वो सब हो ही नहीं रहा। ठंडे बस्ते में और एलजी साहब का बयान आता छः महीने में सारी रिक्रूटमेंट क्लियर होंगी, तीन साल तो अभी तक हो गए। अब जो आपको बीस दिन का काम दिया था वो भी दो महीने पे होने पे आ गया। तो कब रिजल्ट निकालोगे? कब तक हमारे बच्चों को जो डिप्रेशन में डाला हुआ है, बच्चों का कभी आपने फ़ोन पे बात की है? कभी बच्चों को व्हाट्सएप पे देखना, कभी ट्विटर पे देखना, बच्चों की हालत क्या है? हमारे जम्मू कश्मीर के यंगस्टर के बारे में तो कोई सोच ही नहीं रहा है, सब अपने अपने बयान देने में लगे हैं। कहाँ बड़े बड़े नेता? जब हमने पहले प्रोटेस्ट किया था, आपको पता फारूक साहब, महबूबा मैडम सभी आए थे। आज मैं उनसे भी कहना चाहता हूँ, फारूक साहब, महबूबा मैडम जी रिजल्ट नहीं निकाल रहे हैं, बच्चे डिप्रेशन में चले गए हैं। क्यों नहीं रिजल्ट निकाल रहे? क्यों बच्चों को ओवरेज कर रहे हैं? क्यों बच्चों को खात्मा कर रहे हैं? क्यों जम्मू कश्मीर की युवा पीढ़ी को ये खत्म करने पर तुले हैं? आप भी बोलिए ना, you are in opposition, आप अपोजिशन के लोग हो, आप क्यों नहीं बोलते हो? बोलिए, इनको एक्सपोज कीजिए ना। ये तो ईमानदारों की सरकार है, कोई बात करने को राजी नहीं। और मैं भी आज इतने दिनों के बाद इसलिए बोल रहा हूँ, जब कोर्ट का केस क्लियर हो गया है और जब मैंने एक दो इंटरव्यू बड़े मीडिया चैनल पे किसी भाई को मैंने अपने देखा, वो भी उन्होंने एक लाइव किया था, तो उसमें ही वो यूट्यूब पे मैंने देखा, उन्होंने भी बड़ी अच्छी बात कही है, तो उन्होंने भी चर्चा की, मैंने उनको भी सुना और लोगों को भी सुना, ट्विटर पे भी देखा कि यार हमारे यंगस्टर की तो बात कोई कर ही नहीं रहा है। कौन सा नेता यंगस्टर की बात कर रहा है? किसी को पड़ी है इलेक्शन करवाने की, किसी को पड़ी है इंडिया गठबंधन में आने की, किसी को पड़ी है मैं कैसे जीत जाऊं, लेकिन जम्मू कश्मीर के यंगस्टर्स के साथ क्या हो रहा है कोई भी नहीं सोच रहा है। मैं ये चाहता हूं एलजी साहब, चीफ सेक्रेटरी साहब, दस बीस दिन छोड़िए, दो महीने हो गए, बच्चों का रिजल्ट आउट करिए। अब आपको किसने रोक के रखा है? आप क्यों नहीं आउट कर रहे? या आपको कहीं ना कहीं डर है कि जब हम आउट करेंगे तो हम ही एक्सपोज हो जाएंगे। और
सतवीर जी, अगर बात करें हम अभी कुछ दिन पहले जो है भारतीय जनता पार्टी के जो नेशनल जनरल सेक्रेटरी हैं तरुण चुघ जी, वो जम्मू कश्मीर के दौरे पे थे और उनके द्वारा एक स्टेटमेंट दिया गया। उन्होंने ये कहा कि जम्मू कश्मीर जो है पाँच अगस्त दो हज़ार उन्नीस को आज़ाद हुआ है और जहाँ तक हमने अपने बुज़ुर्गों से सुना है या जितना हमें नॉलेज है कि जम्मू कश्मीर तो कभी गुलाम हुआ ही नहीं था, तो पाँच अगस्त दो हज़ार उन्नीस को जम्मू कश्मीर आज़ाद कैसे हुआ?
देखिए, इसका जवाब मैं बाद में दूंगा। साथ में एक बात कहना चाहता हूँ कि एक जेई सिविल का एग्ज़ाम है, वो अगले महीने की बीस तारीख होगा। मैं सभी यंगस्टर को कहूँगा कि आपस में जो टकराव है वो करना छोड़िए। जितने भी लोग हैं, आप भी ईमानदार हैं, जो भी ईमानदार बच्चे हैं, जो भी एपटेक के खिलाफ हैं, जो भी स्कैमर्स के खिलाफ हैं, वो सब एक हैं और सब एक होकर तैयारी करिए उस एग्ज़ाम के लिए। आपको मुबारकबाद की वो आपका एग्ज़ाम होगा, आप उसकी तैयारी करिए। और ये कहना चाहूँगा सरकार को, हमारे लाखों युवाओं के साथ जो प्रताड़ना आपने की है, जो आपने उनके साथ ये गंदा राजनीतिक खेल खेला है, इसको बंद करिए और उनकी पोस्टों को निकालिए, उनको क्लियर करिए और ईमानदारी से करिए। अगर पहले दिन से ही आप ईमानदारी से चलते तो मेरे ख्याल से सब कुछ क्लियर होता, लेकिन आपने शुरुआत ही झूठ से की, शुरुआत ही गलत से की, तो आगे तो सब गलत होना था। एक झूठ को छुपाने के लिए कितने झूठ बोलने पड़ते हैं, ये वही हो रहा है। एक गलत को छुपाने के लिए बार बार गलत किया जा रहा है और पिस रहा है जम्मू कश्मीर का युवा। इन युवाओं के लिए जल्दी से जल्दी आप इनका जो रिजल्ट है वो आउट करिए और ईमानदारी से आउट करिए, नहीं तो ऐसा ना हो आने वाले दिनों में फिर से एक बहुत बड़ा आंदोलन शुरू करना पड़े। फारूक साहब, महबूबा मैडम, उमर अब्दुल्ला से कहना चाहता हूँ कि आप इन बच्चों की बात करिए जो फायर इमरजेंसी वाले कश्मीर में धरना दे रहे हैं, उनकी बात करिए, क्योंकि यही यंगस्टर आने वाले दिनों में आपको वोट डालेंगे, इनकी फैमिली आपको वोट डालेंगी। अब यंगस्टर को ही नाराज़ कर दोगे तो आप भी ख़त्म। और उसके बाद आपने तरुण चुग जी की बात की कि उन्होंने क्या कहा कि 2014 के बाद जम्मू कश्मीर आज़ाद हुआ है।
ना ना ना, पाँच अगस्त 2019 के बाद जो है जम्मू कश्मीर आज़ाद हुआ है।
अच्छा अच्छा, तो उन्होंने उसके बीच में ये भी मान लिया ना कि 2014 से लेके 2017-18 तक जो उनकी हुकूमत भी हुकूमत हुई यहाँ पे, तो उसके बीच में भी जम्मू कश्मीर गुलाम था ना। अगर 2019 के बाद हम आज़ाद हुए हैं तो इनके तीन साल भी हम गुलाम रहे हैं। और for the kind information information of mister Tarun Chugh ji, मैं कह देना चाहता हूँ, चुग साहब, जब पूरा भारतवर्ष, हमारा भारतवर्ष, मेरा भारतवर्ष, आपका भारतवर्ष जब गुलाम था, जब भगत सिंह जी, राजगुरु, सुखदेव जी, चंद्रशेखर जी, महात्मा गांधी, नेहरू जी, जब ये लोग लड़ रहे थे, जब पूरा भारत गुलाम था, हम डोगरे तब जम्मू कश्मीर, जिसको जन्नत कहा जाता है जम्मू कश्मीर को पूरी दुनिया में, उस जन्नत पे हम डोगरे राज करते थे और ये एक डोगरा स्टेट थी। फॉर your kind information कि 2014-19 से पहले हम गुलाम थे, ये उनके लिए मैं कह रहा हूँ। और उसके बाद 2014 से लेके 2018 तक शायद आपकी भी हुकूमत रही, तो मतलब तीन साल आपने भी गुलामी में हमें धकेला, आपने अपनी हुकूमत को भी गुलामी में डाल दिया ना कि आपके राज में भी हम गुलाम थे। ये उनका फेलियर है, उनके चार साल में हम गुलाम रहे होंगे, ये उनका फेलियर है। और उसके बाद आज तक हम गुलाम हैं, ये भी उनका ही फेलियर है। आज हमारा यंगस्टर सड़कों पे है, आपसे तो एक रिक्रूटमेंट हो नहीं पा रही, स्कैम पे स्कैम हो रहे हैं। इस ईमानदार निष्पक्ष सरकार के, दृढ़ निश्चय वाली सरकार के तहत इतने स्कैम हो रहे हैं, कोई भी रिक्रूटमेंट हो ही नहीं पा रही। कैसी ईमानदारी है, कैसा तांडव जम्मू कश्मीर में चल रहा है। गुलाम तो आपके राज में हुए हैं, आपके इन नेताओं को जिनको मोदी जी के नाम पे वोट मिला था, उनके वक्त में हम गुलाम हुए हैं। और गुलामी तो छोड़िए, आपने वो हमारी रियासत का नक्शा कुछ ऐसे है, आपने उसके भी टुकड़े टुकड़े कर दिए। डोगरा डोगरा तो आप बड़ा करते हो, लेकिन डोगराओं के साथ इतना ही प्यार था कि आपने पहले तो स्टेट को दो टुकड़ों में तब्दील कर दिया।
हमने सोचा था आप तिब्बत में जो हमारा हिस्सा चला गया वो भी ले जा, लेकर आओगे वापस। गिलगित बल्तिस्तान जो हम बार बार कहते हैं, आप वो वापस लेके आओगे, आपने तो उसको भी तोड़ दिया। और तोड़ने के बाद भी आपका मन नहीं भरा। आपने कहा डोगरों को या कश्मीरियों को कम मार लगी है इसके साथ तोड़ने के बाद, आपने फिर उसको यूटी बना दिया इतनी पुरानी रियासत को। और आज उसी रियासत के जिन्होंने संस्थापक हमारे महाराजा गुलाब सिंह, आज उनका जयंती है, आज उनकी जयंती है। अब वो ऊपर से अगर देख भी रहोगी उनकी आत्मा, तो वो आपको भी देख रही है कि आपने कौन सा तांडव रचा। आपने जिनको संभालना था आपसे वो संभाले नहीं गए, जिनको आपने दबोचना था आपसे वो दबोचे नहीं गए। मतलब कि आप फेल हो गए अपनी जो चीज़ें करना चाहते थे, जो आपने पूरे भारत को बताया था कि जब हम आएंगे हम बड़े-बड़े करप्ट लोगों को, करप्ट लीडरों को जिन्होंने जम्मू कश्मीर की हालत ख़राब कर दी है, हम उनको निस्तो नाबूद कर दोगे। लेकिन आपसे वो हुआ नहीं और आपने ज़िद कहाँ पे निकाली अपनी। पहले तो हमारी स्टेट तोड़ी, लद्दाख को अलग किया, जम्मू कश्मीर को अलग किया, फिर आपको ठंड नहीं पड़ी, फिर आपने यूटी बना दिया, फिर भी आपको ठंड नहीं पड़ी, आपने एडमिनिस्ट्रेटिव राज यहाँ पे आ गया, फिर भी आपको ठंड नहीं पड़ी, आपने यूपी से एक हमारे गाजीपुर से सांसद ये जो रह चुके हैं हमारे एलजी साहब, उनको उठा के यहाँ पे लाया। अब जिनको लाया है सबको, उनको जम्मू कश्मीर का कुछ पता नहीं, और अंधेर नगरी में चौपट राजा, ये वही सिस्टम हो रहा है। यहाँ पे किसी को किसी का कुछ पता नहीं है। आपके राज में क्या हुआ, क्या हुआ? मुझे तो लगता है सही गुलामी तो हम तब से झेल रहे हैं जब से आपने हमारी स्टेट को तोड़ा, यूटी बनाया। गुलामी तो हम तब से झेल रहे हैं। लाखों युवा सड़कों पे है, पीएचई, पीडीडी सारे डेली वेजेस सड़कों पे हैं। ये कौन से आज़ादी का हमारा जश्न हो रहा है? ये कौन से लोग हैं जो पागल हैं? ये जो लोग सड़कों पे उतर रहे हैं, किस लिए उतर रहे हैं? समझ लो कि ये लोग आपसे आज़ादी मांग रहे हैं क्योंकि आपसे कोई काम नहीं हो रहा। आपने गुलाम बनाया है, हम गुलाम नहीं थे। ये मैं उनको कह देना चाहता हूँ, दोबारा कभी ये ना कहें कि 2014 से पहले जम्मू कश्मीर गुलाम था। Jammu and kashmir Na Kabhi Gulam हुआ है ना गुलाम होगा। लेकिन आपने जो अपना एडमिनिस्ट्रेटिव तंत्र यहाँ पे रखा है, जिसका आपने हमें गुलाम बनाने की कोशिश कर रहे हो, जिसका, जिसके नीचे आप दबाने की कोशिश कर रहे हो, आने वाले दिनों में ऐसा ना हो कि हल्ला बोल हो जाए कि लोगों की जो अंदर दुख दर्द है ना, हिंदू मुस्लिम हमें याद नहीं रहा, अब नहीं याद रहा है। अब कोई दिन ऐसा होगा कि बड़ा आंदोलन होगा और आपके खिलाफ होगा, एक ही याद रहेगा कि इन्होंने हमें बर्बाद किया है, इनको यहाँ से निकालना है। अब वो आंदोलन शुरू होगा। दोबारा फिर से मत कहिएगा कि जम्मू कश्मीर पहले गुलाम था। ना हम गुलाम थे ना आज हैं, ना डोगरा कभी गुलाम हुआ है ना आगे कभी होगा। और फिर से आपको लगता है डोगरों को बैक इन एक्शन आना पड़ेगा और सभी हिंदू मुस्लिम सिख भाइयों को बाहर निकलना पड़ेगा इनके खिलाफ। ये हमारे युवाओं को भी ख़त्म करके जाएंगे, उनको नौकरियां दे नहीं रहे, रिक्रूटमेंट में स्कैम पे स्कैम हो रहे हैं, पीएचई पीडीडी वाले जो डेली वेजर उनको उन्होंने बूढ़ा कर दिया है। ये आने वाली जनरेशन को ख़त्म करने वाले हैं। इसलिए लोगों संभल जाओ, संभल जाओ, संभल जाओ। जब तक इन लोगों का चारा नहीं होता तब तक जम्मू कश्मीर का भला नहीं हो सकता। जय हिंद, जय भारत, जय जम्मू कश्मीर।
चलिए, शुक्रिया हमारे साथ बातचीत करने के लिए। ये थे हमारे साथ Social Activist Satveer Singh Manhas जी। आपकी इस सब पे क्या राय है, अभी अपनी राय जो है ज़रूर साझा कीजिएगा। इसी तरह की मज़ीद अपडेट्स के लिए आप देखते रहें News sehar India। मैं अरफाज़ अहमद डैंग, कैमरामैन शाहनवाज के साथ।